बिहार की राजनीति इन दिनों काफी गर्माहट भरी हो गई है। हो यह रहा है कि बयानों के जरिए Nitish Kumar को कहीं न कहीं टारगेट किया जा रहा है। इस टारगेट की राजनीति कहां से खेली जा रही है यह स्पष्ट तो नहीं कहा जा सकता, पर इतना तो कहा जा ही सकता है कि Nitish Kumar के इमेज को धूमिल किया जा रहा है। इस काम को एक तयशुदा रणनीति के तहत Upendra Kushwaha रह रह कर कर रहे हैं। वैसे भी Upendra Kushwaha का यह हमला तो तब से ही शुरू हो गया था जब वह एमएलसी के साथ साथ जेडीयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष भी थे। इधर कुछ दिनों से बिहार की राजनीति में एक नई तस्वीर पेश की जा रही है। कहा यह जा रहा है कि आजकल मुख्यमंत्री Nitish Kumar लगातार BJP के शीर्ष नेताओं के संपर्क में हैं। दरअसल मसला यह था कि राज्य में दो बड़ी घटना को लेकर भारी उथल पुथल था। सदन से लेकर सड़क तक मुद्दे उठाए जा रहे थे। धरना प्रदर्शन के जरिए BJP का लगातार बिहार की सरकार पर दबाव बढ़ता जा रहा है। पहला मामला था गलवान के शहीद के पिता को घसीट कर ले जाने का और उन्हें प्रताड़ित करने का। बाद में शहीद के पिता को जमानत भी लेनी पड़ी थी। इस मामले में Nitish Kumar ने सीधे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से बात की और पूरे मसले की जानकारी दी। दूसरी घटना घटी तमिलनाडु में बिहारियों की पिटाई की संभावित स्थिति को स्पष्ट समझने और केंद्र सरकार से हस्तक्षेप करने हेतु मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने सीधे गृह मंत्री अमित शाह से बात की। इन दोनों प्रसंगों को लेकर बिहार की राजनीति में यह चर्चा शुरू हो गई कि क्या आरजेडी नेताओं के बयान से घबराकर Nitish Kumar अब BJP की तरफ पग भरने लगे हैं। इसके पहले भी महागठबंधन से नाता तोड़कर BJP के साथ सरकार बनाई गई थी। Upendra Kushwaha को भी इन संभावनाओं का भय सताने लगा है। वो कहते हैं, मुख्यमंत्री Nitish Kumar अगर BJP के साथ चले गए तो वे किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। किस मुंह से वह जनता के बीच जाएंगे और क्या जनता उनको भाषण देने देगी? नीतीश अगर फिर से वही काम करेंगे तो उनका जो भी कुछ बचा हुआ है वह स्वाहा हो जाएगा। वैसे वे जहां जाना चाहें जाएं, लेकिन इतना तो तय है कि उनका रहा सहा भी जो राजनीति की यूएसपी बनी हुई है वह भी ध्वस्त हो जाएगी। Upendra Kushwaha ने कहा कि बिहार अभी भी शोषण से मुक्त नहीं हुआ है। गरीब लोग शोषित अब भी हो रहे हैं। पिछले 35 साल में शोषक बदल गए हैं, शोषण जारी है। यह कहने का उनका इशारा आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद और Nitish Kumar की तरफ था। सत्ता में बदलाव जरूर हुआ है, मगर उसका लाभ अति पिछड़ों, अनुसूचित जातियों और गरीबों को नहीं मिला। 15 साल तक सत्ता एक परिवार यानी कि लालू प्रसाद के परिवार में सिमटी रही, फिर परिवर्तन हुआ तो Nitish Kumar के हाथ में आ गई। हालांकि आरजेडी के साथ महागठबंधन बनाने की हामी Upendra Kushwaha ने भी भरी थी, पर उनका कहना यह है कि गठबंधन में शामिल होने को लेकर सहमति दी थी। आरजेडी के आगे सरेंडर करने को थोड़े ही कहा था। स्थिति आज यही है कि सीएम TejashwiYadav हैं और उप मुख्यमंत्री के रूप में Nitish Kumar काम कर रहे हैं। अब मंत्री परिषद विस्तार पर भी TejashwiYadav की चलेगी। वह चाहेंगे तो विस्तार होगा और नहीं चाहेंगे तो नहीं होगा।
आज स्थिति यही है कि Nitish Kumar ने समाजवादी नेता जॉर्ज फर्नांडिस समेत सभी समाजवादी विचारधारा को आरजेडी का बंधक बना दिया। Nitish Kumar के निष्प्रभावी रहने के कारण निरंतर जेडीयू कमजोर होती जा रही है। हमलावर बने Upendra Kushwaha का कटाक्ष उनकी यात्रा की जनसभाओं में चलता रहा। कहा कि सरेंडर करने वाले नेता कभी मुखिया भी नहीं बन सकते। पीएम बनने का जहां तक सवाल है, वह तब संभव था जब वे पार्टी को मजबूत बनाते। पार्टी को निरंतर कमजोर करते गए और दूसरों की बदौलत पीएम बनना चाहते हैं। जो नेता अपना उत्तरदायित्व अपनी पार्टी के किसी नेता को सौंपने के बजाय दूसरे दल के नेता को बतौर सीएम पेश करता हो, उसे पीएम बनने का कोई हक नहीं है। सो Upendra Kushwaha की राजनीति का अपना एक मकसद होगा। इस मकसद के तहत इतना तो जरूर हो रहा है कि वह Nitish Kumar की इमेज के भंजक बन गए हैं। वहीं राजनीतिक गलियारों में यह चर्चा जरूर है कि कहीं वह केंद्रीय नेतृत्व के इशारे पर तो यह भूमिका नहीं निभा रहे हैं। ऐसा इसलिए कि BJP भी बिहार में Nitish Kumar के चेहरे पर चुनाव लड़ी है। बहरहाल Upendra Kushwaha के इस लगातार हमले पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। क्या यह कहीं मिस्टर क्लीन या सुशासन बाबू के विरुद्ध सोची समझी रणनीति पर तो काम नहीं हो रहा है? क्या यह मिशन 2024 को लेकर BJP के लिए प्लेटफॉर्म तो तैयार नहीं हो रहा है?
Six hundred H C R T M T rebar. अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्रा टफ। घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
टफकॉन XT के साथ।